हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई यूटूब चैनल आरोगय वैदनी दोस्तो बारिश के मोसम में बच्चों की पाचन प्रया को लेकर कही समस्या देखने को मिलती है साथ ही उनको पेट दर्द या फिर पेट से जुड़ी बीमारिया होती है इसलिए हमें सतर्क हो जाना चाहिए और बच्चों को जम फूर नहीं देना चाहिए आप उन्हें मोसम के अनुसार फल और सब्जिया दे सकते हैं या फिर घर का बना ताजा और सच्चे खाना उन्हें दे ताकि वे स्वस्तर रह सके आज में आपको कुछ ऐसे चिजों की बारे में जानकारी दूंगी जिने खाकर बच्चे हमेशा हिल्दी, स्वस्तर और मांसू में होने वाली कई तरह की बीमारियों से वे दूर रह सकेंगे बच्चों को पेट दर्द होता है उस समय बच्चों को सेफ खिलना बेतर माना जाता है क्योंकि सेफ में आयन फाइबर एंटी एक्जिएंस बरपुर मातरा में पाया जाते है जिसे की पेट दर्द में हमें निजात मिलती है तो पच्चने में भी बेहद ही हलका होता है इसल तेला कपस और अलसर की समसर में भी निजाद दिलाता है। ध्यान रखे फ्रेंड्स की बच्चों को अधिक एला ना खिला आना था उन्हें उल्टी हो सकती है। तेला और मसाले से वनी मुंग दाल की किचडी बच्चों को खिलानी चाहिए। किचडी में मिले हुए चावल, दाल और घी में फाइबर, प्रोटीन, विटैमिन सी जैसे साथी कार्बोहेड्रेट्स ऐसे पोशक तत्वोस में होते हैं जो कि वे आसानी से पच जाते हैं। नारेल पाणी पीने से बच्चों के पेट दर्द में काफी राहत मिलती है, साथी आपके बच्चों की बोडी में हाइडरेट उत्पनना करता है, इससे बोडी हाइडरेट रहती है। नारलपानी फाइवर का एक अच्छा स्तूत्र है इसलिए बच्चे की पाचन तंद्रों को ये बेहतर बनाने में मदद करता है। दही में हिल्दी बैक्तिरिया पाया जाता है जो पेट दर्ण में फाइदेमन्द होते हैं। यह बच्चों के पेट में healthy bacteria की संक्या बढ़ाते हैं और पाचन को भी बहतर बनाना इसका यह मुख्य काम है ते की पेट डर्द ठीक हो जाता है तो बच्चों को सेब, केला, मुंग दाल की किचड़ी, दही, नारल पानी देना चाहिए जिस वज़े से उन्हें पेट डर्द तो अगर से आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सस्क्राइब करना ना बुले, साथी बेल बट्रन ज़रूर प्रेस करें ताकि मैं जब भी नए वीडियो अप्लोड करू तो आपको उसकी नौटिफिकेशन मिल जाए, तो फ